प्रेरणादायक कहानी। परिश्रम। वीर सिंह एक छोटे से गाँव में रहता था। वह एक साधारण किसान था, जिसके जीवन का केंद्र उसकी जमीन और फसलें थीं। वीर सिंह के लिए खेती केवल जीविका का साधन नहीं था, बल्कि यह एक कला, एक जुनून और प्रकृति के साथ गहरे संबंध का प्रतीक था। वीर सिंह की सुबह सूरज की पहली किरणों के साथ शुरू होती थी। वह अपनी झोंपड़ी से बाहर निकलकर खेतों की ओर जाता। उसकी पीठ पर हल का फॉल होता, हाथ में रस्सी और चेहरे पर सूरज की तपिश से तपाए जाने का हल्का सा डर। वीर सिंह की जमीन छोटी थी, लेकिन उसका दिल बड़ा था। वीर सिंह के पास खेती का अद्भुत ज्ञान था। उसने यह ज्ञान अपने दादा से सीखा था, जो गांव के सबसे अनुभवी किसान थे। वीर सिंह न केवल आधुनिक तकनीकों का इस्तेमाल करता था, बल्कि पुरानी परंपराओं का भी सम्मान करता था। वीर सिंह की मेहनत और लगन रंग लाई। उसके खेतों में हमेशा हरियाली रहती थी और उसकी फसलें हमेशा लहलहाती थीं। वीर सिंह गांव के अन्य किसानों के लिए प्रेरणा का स्रोत था। वे अक्सर उससे सलाह लेने आते थे और उसकी तकनीकों को सीखते थे। एक साल गांव में भयानक सूखा पड़ा। आसपास के सभी खेत सूख गए और फसलें नष्ट हो गईं। किसानों के चेहरे पर चिंता और निराशा के भाव थे, लेकिन वीर सिंह के खेतों में स्थिति कुछ अलग थी। वीर सिंह ने अपने दादा से सीखी हुई जल संरक्षण की तकनीकों का इस्तेमाल किया था। उसने खेतों में मेड़ बनाई थी, जिससे बारिश का पानी जमीन में रिस सके। उसने कम पानी में उगने वाले बीजों का इस्तेमाल किया और ज्यादा खाद नहीं डाली। वीर सिंह को मेहनत का फल मिला। उसके खेत सूखे से अछूते रहे और उसकी फसलें लहलहाईं। वीर सिंह ने अपनी फसल का कुछ हिस्सा गांव के अन्य किसानों को भी बांट दिया। वीर सिंह ने गांव के अन्य किसानों को भी जल संरक्षण की तकनीकें सिखाईं। उसने उन्हें कम पानी में उगने वाले बीजों का भी वितरण किया। धीरे धीरे पूरे गांव में किसानों ने वीर सिंह की तकनीकों को अपनाना शुरू कर दिया। कुछ ही सालों में गांव सूखे से उबर गया और किसानों की जिंदगी फिर से पटरी पर आ गई। वीर सिंह को पूरे गांव में एक नायक के रूप में सम्मान दिया जाने लगा। कहानी से सीख। कठिन परिश्रम और लगन से सफलता अवश्य मिलती है। वीर सिंह ने अपनी मेहनत, लगन और तकनीक से न केवल अपने खेतों को बचाया, बल्कि पूरे गांव की किस्मत भी बदल दी। वीर सिंह ने अपनी तकनीकों को अन्य किसानों के साथ साझा किया, जिससे पूरे गांव को लाभ हुआ। प्रकृति के साथ तालमेल बनाकर रहना जरूरी है। वीर सिंह ने प्रकृति के अनुकूल खेती करके सूखे जैसी प्राकृतिक आपदा का सामना किया।
अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। नए वीडियो के अपडेट के लिए नीचे दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करें। चंदन के पौधों की बागवानी। आपको चंदन के पौधे की बागवानी करनी है जो आपको चंदन की खेती करने के बारे से लेकर उसको बेचने तक सारी जानकारी दे सके और आपको हर जगह मदद करता रहे, तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं Shabla Seva संस्थान को, जो आपको चंदन के पौधों तो प्राप्त करवाएगा ही और हर समय एक सही मार्गदर्शक की तरह मौजूद रहेगा। हमारा एक किसान की कहानी वाला वीडियो को एक हजार से अधिक लोगों ने देखा और पसंद किया है। अगर आप हमारा एक किसान की कहानी वाला वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दिया गया है, आप उस लिंक पर क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं। आप हमसे किसी भी प्रकार के प्रोडक्ट और कंपनी के प्रचार के लिए हमारे दिए गए नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।